आपका एक बार फिर से स्वागत है और अपने पशुपालन के मॉडल पेपर चल रहे थे, ये अपना तेरहवां मॉडल पेपर है जो कि इंपॉर्टेंट है पशु परिचर भर्ती, कृषि पर्यवेक्षक भर्ती, इसके अलावा और अन्य जितने भी एग्जाम जिनमें आपके पशुपालन पूछा जाता है। तो आज का सबसे पहला अपना क्वेश्चन है, किस पशु में चारा खाने की आदत को बुरसिंग कहते हैं? ऑप्शन अपने पास है भैंस, ऊंट, बकरी और दो और तीन दोनों। तो बताइए देखिए किस पशु में चारा खाने की आदत बुरसिंग कहलाती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे देखिए राइट आंसर हो जाएगा बुरसिंग है, ये चारा खाने की आदत बकरी में कहलाती है। किसमें? बकरी है, उसमें चारा खाने की आदत को अपन बुरसिंग बोलते हैं। अपने पास क्वेश्चन है, निम्न में से किस संस्थान द्वारा गाय की भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल साहिवाल को विकसित किया गया था? साहिवाल जो गाय की नस्ल है इसके बारे में बताना है कि इसको किस संस्थान ने विकसित किया था। एनडीआरआई करनाल ने, आईवीआरआई इज्जतनगर ने, आईएआरआई नई दिल्ली ने और इनमें से कोई नहीं। तो किसने विकसित किया था? आईएआरआई नई दिल्ली द्वारा है इस गाय की नस्ल को विकसित किया गया था साहिवाल को। आपको ध्यान रखना है, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट नई दिल्ली में है, इसने साहिवाल गाय की नस्ल को विकसित किया था। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, संकर नस्ल की बछड़ियों में वयस्कता की औसत आयु है। संकर नस्ल की जो बछड़ियां हैं उनमें आपको वयस्कता की औसत आयु बताना है। अपने पास ऑप्शन है बारह माह, अट्ठारह माह, चौबीस माह और तीस माह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? संकर नस्ल की जो बछड़ियां है उनकी वयस्कता की औसत आयु कितनी होती है? अट्ठारह माह। कितनी होती है? अट्ठारह माह। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, निम्नलिखित का सही सुमेलित कीजिए। इसका आपको सही सुमेलित करना है। गो पशु का यहाँ पे नाम दे रखा है बोस इंडिकस, भैंस का बुबेलिस बुबेलिस, भेड़ का केप्रा हिरकस और बकरी का ओविसेरिस। तो सही सुमेलित करिए। देखिए गो पशु का क्या नाम होता है? गो पशु का नाम होता है बोस इंडिकस, सही है। भैंस का बुबेलिस बुबेलिस होता है। भेड़ का क्या होता है? भेड़ का ओविस एरिस होता है। बकरी का क्या होता है? केप्रा हिरकस। तो यहाँ पे सी और डी गलत थे, इनको यहाँ पे सही मैच कर दिया, यानी भेड़ का तो हो गया ओविस एरिस और बकरी का हो गया केप्रा हिरकस। तो आपको अच्छे से ध्यान रखना ऐसा कौन से ऑप्शन में यहाँ पे हो रहा है। तो फर्स्ट जो अपना ऑप्शन है इसमें देखिए ऐसे आ रहे हैं जो कि ये सही है, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, मादा में मद चक्र हेतु महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने वाला हार्मोन आपको बताना है इनमें से, यानी मादा में मद चक्र में कौन सा हार्मोन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन और ऑक्सीटोसिन। तो बताइए देखिए इनमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा मादा में मद चक्र हेतु महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने वाला हार्मोन कौन सा है? एस्ट्रोजन। कौन सा है? एस्ट्रोजन हार्मोन है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, दूसरे फार्म देश या राज्य से आए पशुओं को जिनमें संक्रामक बीमारियों की आशंका हो, फार्म के स्वस्थ पशुओं से कम से कम पंद्रह दिन तक अलग रखने को क्या कहते हैं? यानी अपन दूसरे देश से या किसी अन्य फार्म से कोई पशु लाते हैं तो उसको अपन पंद्रह दिन तक अलग रखते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं ये आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है अलगाव या आइसोलेशन, वरण या सिलेक्शन, छटनी या कलिंग, संगरोध या क्वारंटाइन। तो उसको क्या बोलते हैं? संगरोध या क्वारंटाइन बोलते हैं पंद्रह दिन तक अलग रखने को। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, बलदेव पशु मेला कहाँ आयोजित होता है ये आपको बताना है। बलदेव पशु मेला कहाँ आयोजित होता है? मेड़ता सिटी नागौर में, पुष्कर अजमेर में, परबतसर नागौर में और झालरापाटन झालावाड़ में। तो बलदेव पशु मेला है ये मेड़ता सिटी नागौर में आयोजित होता है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। बात करें पुष्कर अजमेर की, तो पुष्कर अजमेर में भी पशु मेला आयोजित होता है जिसको पुष्कर पशु मेला के नाम से जानते हैं। परबतसर नागौर में है वीर तेजाजी पशु मेला आयोजित होता है। कौन सा? वीर तेजाजी पशु मेला परबतसर नागौर में आयोजित होता है। झालरापाटन झालावाड़ में दो पशु मेले आयोजित होते हैं। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, पशु ब्याने से कितने दिन पूर्व दूध निकालना बंद कर देना चाहिए? ऑप्शन अपने पास है बीस दिन, चालीस दिन, पचास दिन, साठ दिन। तो बताइए देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा साठ दिन। कितना? पशु ब्याने से साठ दिन पूर्व दूध निकालना बंद कर देना चाहिए, जिसको अपन ड्राई पीरियड या पशु की शुष्क अवस्था बोलते हैं। साठ से नब्बे दिन की होती है ड्राई पीरियड। कितना दिन का होता है? साठ से नब्बे दिन का होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? साठ दिन। पशु ब्याने से साठ दिन पूर्व दूध निकालना बंद कर देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मादा पशु का गर्भाधान कराने का उचित समय मद में आने के कितने घंटे के मध्य होता है? यानी मादा पशु मद में आ गया तो कितने घंटे के मध्य उसका गर्भाधान करा देना चाहिए? अपने पास यहाँ पे ऑप्शन है जीरो से पांच घंटे, बारह से अट्ठारह घंटे, छह से बारह घंटे और कभी भी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कि मद में आने के बारह से अट्ठारह घंटे के मध्य पशु का गर्भाधान करा देना चाहिए, यानी सेकंड ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, मवेशी एवं भैंस किस कुल से संबंधित है? मवेशी और भैंस आपको बताना है किस कुल से संबंधित है, बोविडी, इस्यूडी, इक्विडी और कैमेलिडी। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका देखिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ये बोविडी कुल से संबंधित है। मवेशी और भैंस है ये बोविडी कुल से संबंधित है। इसके अलावा भेड़ और बकरी है, इनका भी कुल यही बोविडी होता है। भेड़ और बकरी का कुल क्या होता है? बोविडी। आपको ध्यान रखना है गाय, भैंस, भेड़, बकरी का कुल बोविडी होता है। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, दो नस्लों को एक के बाद एक क्रॉस कराने को क्या कहते हैं? दो नस्लें हैं तो एक के बाद एक उनमें क्रॉस करवाएंगे तो उसको अपन क्या बोलेंगे? Criss cross, triple crossing, back crossing और इनमें से कोई नहीं। इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? उसको अपन क्रिस क्रॉस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रिस क्रॉस बोलते हैं। दो नस्लों को एक के बाद एक क्रॉस कराने को क्रिस क्रॉस बोलते हैं। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, गाय व भैंस में कृत्रिम योनि का तापक्रम आपको बताना है कि कृत्रिम योनि का तापक्रम कितना रखते हैं। यहाँ पे देखिए अपने पास ऑप्शन दे रखा है पच्चीस डिग्री सेल्सियस व सत्ताईस डिग्री सेल्सियस, तीस डिग्री सेल्सियस व बत्तीस डिग्री सेल्सियस, इकतालीस डिग्री सेल्सियस व उनतालीस डिग्री सेल्सियस, उनतालीस डिग्री सेल्सियस व इकतालीस डिग्री सेल्सियस। गाय भैंस दोनों में आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा थर्ड, थर्ड नंबर का ऑप्शन, यानी इकतालीस डिग्री सेल्सियस गाय में रखते हैं और उनतालीस डिग्री सेल्सियस है कृत्रिम योनि का तापक्रम भैंस में रखते हैं। तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है, गाय भैंस में कृत्रिम योनि का तापक्रम पूछ ले तो गाय में तो इकतालीस डिग्री सेल्सियस और भैंस में उनतालीस डिग्री सेल्सियस। मेरे पास क्वेश्चन है, पशुओं को आमाशय के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है ये आपको बताना है। ऑप्शन है एक, दो, तीन और चार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पशुओं को आमाशय के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? तीन भागों में बांटा गया है। आपको ध्यान रखना है कौन कौन से। एक तो हो गया आपके रोमंथी, कौन सा? एक तो हो गया आपके रोमंथी पशु, इसके अलावा एक हो गया आपके अरोमंथी पशु, कौन से? अरोमंथी पशु, और एक हो गए आपके आभासी रोमंथी पशु, आभासी रोमंथी पशु। तो आपको ध्यान रखना है पशुओं को आमाशय के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है, रोमंथी, अरोमंथी और एक आभासी रोमंथी पशु। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, पशुओं को चिन्हित करने की विधियों को सुमेलित आपको करना है। चिन्हित करने की जो विधियां हैं उनको आपको सुमेलित करना है। टैटूइंग भेड़ बकरी में किया जाता है, कान काटना सुअर में किया जाता है, रंग लगाना पक्षी मुर्गे में किया जाता है, रिंगिंग गाय और भैंस में किया जाता है। तो देखिए इसको मिलान करिए, देखिए इसका मैच करिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले टैटूइंग, टैटूइंग किस में किया जाता है? टैटूइंग किया जाता है अपने गाय और भैंस में। किसमें किया जाता है? टैटूइंग गाय भैंस में किया जाता है। इसके अलावा कान काटना किसमें किया जाता है? कान काटना सुअर में। किसमें? कान सुअर में काटे जाते हैं। रंग लगाना किन में किया जाता है? तो रंग लगाया जाता है भेड़ और बकरी में। रंग लगाना भेड़ बकरी में। इसके अलावा रिंगिंग किसमें किया जाता है? तो पक्षी और जो मुर्गियां हैं उनमें यहाँ पे रिंगिंग किया जाता है। तो ये ऐसा कौन से ऑप्शन में आ रहा है? ये अपना फर्स्ट ऑप्शन है, ये यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है, टैटूइंग गाय भैंस में किया जाता है, कान काटना सुअर में, रंग लगाना भेड़ बकरी में और रिंगिंग किया जाता है अपने किसमें? पक्षियों में और इसके अलावा मुर्गियों में रिंगिंग किया जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट अपने क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, मूल ग्राम योजना की विलेज स्कीम कौन सी पंचवर्षीय योजना के तहत शुरू की गई थी? आपको बताना है मूल ग्राम जो योजना है वो कौन सी पंचवर्षीय योजना के तहत शुरू की गई थी। अपने पास ऑप्शन है प्रथम, द्वितीय, पंचम और आठवीं। तो बताइए देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका देखिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा प्रथम पंचवर्षीय जो योजना थी उसमें यहाँ पे इसको शुरू किया गया था मूल ग्राम योजना को। किस योजना के तहत? प्रथम पंचवर्षीय योजना के तहत है मूल ग्राम योजना को शुरू किया गया था। कब? उन्नीस सौ बावन में। आपको ध्यान रखना है अगस्त उन्नीस सौ बावन में, अगस्त उन्नीस सौ बावन में मूल ग्राम योजना को शुरू किया गया था प्रथम पंचवर्षीय योजना के तहत। तो अच्छे से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे अपने पास क्वेश्चन है, गौशाला विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई थी ये बताना है। किसकी? गौशाला विकास बोर्ड है, इसकी स्थापना बतानी है उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ अड़सठ। तो बताइए देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। गौशाला विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। कब? उन्नीस सौ उनचास में। अपने पास क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड स्थित है। आपको बताना है राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड कहाँ स्थित है? आनंद में, अहमदाबाद में, करनाल में और पुणे में। तो राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड है ये कहाँ पे स्थित है? आनंद गुजरात में स्थित है। आपको अच्छे से ध्यान रखना है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड आनंद गुजरात में है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, राजस्थान पशु चिकित्सा व पशु विज्ञान विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है ये आपको बताना है। राजस्थान पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान विश्वविद्यालय कहाँ पे? जोबनेर में, उदयपुर में, झालावाड़ में, बीकानेर में। तो कहाँ पे है ये? बीकानेर में स्थित है राजस्थान पशु चिकित्सा एवं पशुपालन विश्वविद्यालय। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन का असर कितने समय तक रहता है ये आपको बताना है। ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन है इसका असर बताना है आपको कितने समय तक रहता है। ऑक्सीटोसिन हार्मोन है दूध पाउसने के लिए उत्तरदायी है। किसके लिए? दूध पाउसने के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदायी होता है? ऑक्सीटोसिन। तो इसका आपको समय बताना है। ऑप्शन अपने पास एक से दो मिनट, तीन से चार मिनट, पाँच से सात मिनट, आठ से दस मिनट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पाँच से सात मिनट है ऑक्सीटोसिन हार्मोन का असर रहता है जो कि दूध पाउसने के लिए उत्तरदायी है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, ग्रामीण स्तर पर डेयरी विकास निगम ने क्या गठित किया है? ये आपको बताना है कि ग्रामीण स्तर पर डेयरी जो विकास निगम है उसने कौन से केंद्र स्थापित किए हैं या कौन सी समितियां बनाई है। ग्रामीण दुग्ध केंद्र, ग्रामीण डेयरी केंद्र, ग्रामीण सहकारी दूध समितियां और दूध प्रशीतन केंद्र। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ग्रामीण सहकारी दूध समितियां है, ये ग्रामीण स्तर पर डेयरी विकास निगम ने गठित करी। अपने पास क्वेश्चन है, भारत में प्रथम पशु गणना कब आयोजित की गई है ये आपको बताना है। क्या बताना है कि प्रथम पशु गणना कब आयोजित की गई है। अपने पास यहाँ पे ऑप्शन है उन्नीस सौ दस, 1920, इसके अलावा 1919 और 2001। तो बताइए देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। प्रथम पशु गणना कब आयोजित करी गई थी? ये करी गई थी कब? उन्नीस सौ उन्नीस में। कब करी गई थी? उन्नीस सौ उन्नीस में प्रथम पशु गणना है ये आयोजित करी गई थी। इसके अलावा आपसे पूछ ले कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद प्रथम पशु गणना कब आयोजित करी गई थी, तो वो करी गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद पूछ ले तो उन्नीस सौ इक्यावन आएगा, और ऐसे नॉर्मल पूछ ले कि भारत में प्रथम पशु गणना कब आयोजित करी गई थी तो उन्नीस सौ उन्नीस। ये हो गया इसका राइट आंसर। बाकी आज के ये अपना मॉडल पेपर कंप्लीट हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।